दोस्तों सुबह आपके लिए एक अपडेट डाली थी कि अंतिम वर्ष को छोड़ कर बाकी सभी स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा और यह UGC की नई गाइडलाइन जारी हो चुकी है तो इसको लेकर UGC ने कलियर्फिकेशन किया है UGC ने ओफिचिल नोटिस जारी किया है कि यह अपडेट के बारे में क्या है तो यह देनिक जागरन ब्यूरो नहीं दिल्ली की जो यह अपडेट थी हमने आप तक साज़ा की थी सबसे पहले आप तक यह अपडेट पहुचाई थी आप देखिए जो UGC ने नया नोटिस जारी किया है इसको लेकर UGC ने ज यहां पर दिखा देता हूं 11.05.2021 का यह नोटिस जारी किया है UGC ने खुद के ओफिशिल पेज पर आप UGC लिखेंगे तुनके ओफिशिल पेज पर आपको यह मिल जाएगा तो इन्होंने क्या कहा है उससे ओफिशिल नोटिफिकेशन के लिए कि it has come to our notice that an incorrect news regarding UGC guidelines on examination has been published in some print and digital media UGC had issued guidelines on examination and academic calendar from time to during last year further UGC letter dated 6 May 2021 as requested the universities to keep the offline examination in advance during the month of May 2021 देखिए दोस्तों यहां पर यह जो official letter UGC ने जारी किया है इसमें क्या कहा गया है कि जो आपके पास जो update आई है आज देनिक जागरन ब्यूरू में जो update दी थी तो वो incorrect news है अभी तक UGC ने किसी भी परकार की guideline जारी नहीं की है वो पिछले साल के तहत guidelines थी और अब कहा है कि हमारी जो guideline थी हमने जो 6 मही को notice जारी किया था वही है कि म notification चेक किया था UGC की website पर वहाँ पर official notification नहीं था लेकिन देनिक जागरन ब्यूरू की तहत मैंने आपको पहली का कि उनके according ये UGC ने उनसे बात की है तो वो अब clarify किया है UGC ने कि ऐसी कोई भी बात नहीं हुई है और वो news है वो incorrect है और जब भी कोई भी update आएगी तो आप को official page पर ही वो official website पर ही UGC की मिलेगी तो ये बिल्कुल clarification कर दिया है कि ये जो guideline आई है examination को लेकर ये incorrect है और आगे जब भी आएगी तो आपको सुचित कर दिया जाएगा तो ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं secretary यहाँ पर sing nature है और ये पूरा notification आपको मैंन दिखा द को रहूत थे जबिले कर दो दिख दिया तेर ये जोículos को सुचित कर दुचला है तो ये नही जो को सिप दुच्ण